जिस संत ने इस सदी में अपनी जिन्दिगी जी कर लोगों का प्यार हासिल किया है वह महान पुरुष, महान संत और कोई नहीं परशिर्डी साय बाबा है मराठी में साय का मतलब है आई, मतलब मा जिस संत ने लोगों को अपने माता-पिता के तरह समहाला और जीने का सही जर्या दिखाया विखुद हर रोज पांच घरों में भिक्षा मांग कर उस दिन के प्रसाद का सेवन कर जानवरों और पक्षियों में बाढ़ते थे उस महान संत की एक कहानी आज आपको सुनाएंगी ये वस्त्र जो आप देख रहे है, साय बाबा ने इसे अपनी समाधी के समय पहना था जो कि आज सौ साल से भी ज्यादा पुराना वस्त्र है इस वस्त्र को जैसे सौपा गया था, वैसे ही समहाला गया है एक भी बार इसे धोया नहीं है, बाबा ने इसे खुच सिलाया था साल 1908 में समाधी में जाने से पहले उन्होंने ये वस्त्र किसी को दिया था आईए जानते हैं किसको और क्यो दिया था ये है डॉक्टर अन्ना साहिब गवंकर, रुत्ती से ये वैद्य थे इनका जनम 1906 में हुआ था कोई रोग का शिकार होने के वज़े से जब उनका ठीक होना मुश्किल लग रहा था तब उनकी माता जी ने साहे बाबा के तस्वीर से प्रातना करके मननत मांगा कि अगर इनका बेटा रोग निवारन हो जाता है तो सारा परिवार सौ से ज्यादा मिठाई के डिब्बे के साथ उनका दर्शन करने जाएगा जिस दिन मननत ली थी उसी दिन वो रोग निवारन हो गए थे लेकिन गरीबी के कारण 5 साल तक किया हुआ मननत पुरा नहीं कर पाए पांच साल बार जब परिवार सहित मिठाई लेकर दर्शन लेने गए तब साई बाबा ने सारे मिठाई के डब्बे उनसे लेकर बिना किसी को दिये खुद ही खाना शुरू कर दिया तब उनके बाजू में बैटे हुए शाम जी माधवराव देशपांडे ने उनसे कहा कि बाबा ये क्या आप तो सारा ही खुद खा रहे हो हमें भी थुड़ा दीजिये साई बाबा ने उत्तर दिया कि इस लड़के ने मुझे 5 सार तक इंसार करवाया साथी बाबा ने ये भी कहा कि जो बस्तर उन्होंने पैना था वो इस लड़के को देना चाते हैं उनकी बाज का इज़त रखते हुए माधवराव देशपांडे जी ने वो बस्तर उस लड़के को 24 वर्षपूर्थ होने के बाद सौब दिया डॉक्टर अन्ना साहिब गवांकर ने वस्तर मिलने के बाद के अपनी पूरी जिंदिगी जन सेवा में लगा दी ये वस्तर के दर्शन के लिए आप सब कभी भी आ सकते हैं साहिब बाबा की बस्तर को स्वीकार करने वाले डॉक्टर अन्ना साहिब गवंकर की बच्चे यहीं रहते हैं, आपको उनका परिच्छे करवाएंगी. इनका नाम है डॉक्टर साइनाथ केशब गवंकर, ये भी डॉक्टर है और मुरेश्वर केशब गवंकर. अगर आप हें वीडियो पसंद आया थो शेर जरूर करें और लाइक करना ना भूले.